In this problem it is given that the diagram below shown a junction with current level from I1 to I6, I1, I2, I3, I4, I5, I6. Okay, which of the following statement is correct? इन चारों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है वो हमें चेक करना है। सो, अगर हम देखें, अगर मैं अलग अलग जंक्शन लूँ, सपोज मैं इस जंक्शन को देखूँ, इसको मैं P बोल देता हूँ, इस जंक्शन को मैं Q बोल देता हूँ और इस जंक्शन को मैं R बोल देता हूँ। तो जंक्शन P पे अगर मैं इनकमिंग करंट देखूँगा तो मैं क्या बोलूँगा, I1 plus I5, this should be equal to I6, that is the outgoing current. Junction Q पे मैं देखूंगा I2 तो है इनकमिंग करंट और I5 and I4 both are outgoing current. ये बात आपको क्लियर हो रही होगी। अब अगर मैं ऑप्शन पे देखूं तो मुझे I1 plus I2 मिल रहा है, I1 plus I3 मिल रहा है और I4 plus I3 and I6 plus I4 मिल रहा है। यानी कि अगर मैं कहता हूँ this is equation number 1, this is equation number 2, we can say I1 plus I2 is written as the I4 plus I6, क्योंकि I5 तो इधर लेफ्ट में इधर राइट में है तो ये तो आपका कट जाएगा। तो I1 plus I2 equal to I4 plus I6, अगर आप देखो तो ऑप्शन बी आपका आंसर आ जाएगा और सिंगल ऑप्शन करेक्ट है तो क्वेश्चन है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। इस in this way we will able to solve it.